नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। आइए शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज के समाचार पत्रों में विद्यार्थी जीवन से संबंधित कौन-कौन सी सूचनाएं हैं। बढ़ने से पहले एक सूचना है उन विद्यार्थियों के लिए जो विद्यार्थी यूपीपीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, वे सभी अभ्यर्थी यूपीपीएससी वाला के इस प्लेटफॉर्म पर आकर के अपनी तैयारी कर सकते हैं। यहाँ पर हिंदी माध्यम के विद्यार्थियों के लिए सक्षम के नाम से, प्रथम के नाम से एक बैच लॉन्च हुआ है, जिसकी फीस बहुत कम रखी गई है, मात्र चार हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये। इसके बारे में मैंने आप लोगों को ये भी बताया था कि अगर आप लोग एक कूपन कोड का प्रयोग करेंगे P S P, P S P five double zero, तो आप लोगों को पाँच सौ रुपये की और छूट मिल जाएगी। आप यूपीपीएससी वाला आप लोग जानते होंगे, फिजिक्स वाला का ही प्लेटफॉर्म है और जहां पर भारत के सर्वश्रेष्ठ शिक्षक विद्यार्थियों को पढ़ाते हैं और इस कोर्स में आपको वो सारी चीज़ें मिलेंगी जो तैयारी करने के लिए चाहिए होती हैं, जैसे लाइव एंड रिकॉर्डेड लेक्चर मिलेंगे, आंसर राइटिंग होगा, मेंस टेस्ट सीरीज होगा, डेली currentaffair होगा, डाउट क्लियरिंग सेशन चलेंगे, विद्यार्थियों से जुड़े रहेंगे, आप लोग कुछ भी पूछ सकते हैं। और अगर आप लोग बाइलिंगुअल तैयारी करना चाहते हैं हिंदी और इंग्लिश की एक साथ, तो उसके लिए भी यहाँ पर सक्षम 4.0 के नाम से एक फाउंडेशन बैच लॉन्च हुआ है और यहाँ पर भी कूपन कोड चलेगा P S P five double O. UPPSC वाला की इस प्लेटफॉर्म पर RO/ARO का भी बैच लॉन्च हो गया है। फीस देख लीजिए मात्र बारह सौ निन्यानवे रुपए और यहाँ पर भी अगर आप एक कोड का प्रयोग करेंगे P S P two double zero तो आप लोगों को दो सौ रुपए की और छूट मिल जाएगी। यहाँ पर भी आपको वही सारी चीजें मिलेंगी, daily class notes, live classes, recorded videos, P Y Q, बहुत सारी चीजें। लिंक मैंने इसकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स दोनों जगह उपलब्ध करा दी है। सारा का सारा स्टडी मटेरियल आप लोगों को यूपीएससी वाला की इस ऐप पर ही मिलेगा। ऐप पर आप लोगों को और अधिक जानकारियां भी मिल सकती हैं, जैसे बैच की वैलिडिटी, कौन-कौन से टीचर पढ़ाएंगे, किस तरीके से पढ़ाई होगी, किस तरीके से कोर्स कंप्लीट होगा। तो आप लोग इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं और सबसे जो पहली सूचना है वो बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की और उसके बाद में रिक्त पदों पर भर्ती की बात करेंगे। आज के समाचार पत्रों में उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की तीन नोटिस जारी हुई हैं, जिसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि आयोग द्वारा विज्ञापित निम्नलिखित पद पर सीधी भर्ती द्वारा चयन हेतु साक्षात्कार का कार्यक्रम जारी किया गया। तो ये प्रधानाचार्य की एक भर्ती थी, इसका जो इंटरव्यू है छह अक्टूबर को होगा। दूसरी प्रेस विज्ञप्ति देख लीजिए, लिखा है एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि आयोग द्वारा आयोजित की गई प्रवक्ता राजकीय आश्रम पद्धति इंटर कॉलेज परीक्षा 2021 के आधार पर प्रवक्ता जीव विज्ञान, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान तथा गणित विज्ञान विषय के पदों पर चयनित अभ्यर्थियों के अभ्यर्थन निरस्तीकरण के फलस्वरूप उपलब्ध रिक्तियों के सापेक्ष औपबंधिक रूप से चयनित अभ्यर्थियों का चयन परिणाम 22 सितंबर को जारी कर दिया गया था। उक्त के औपबंधिक रूप से चयनित सभी अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्रों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन 4 अक्टूबर को होगा, इसके बारे में जानकारी दे दी गई है। इसके बाद में जो एक और नोटिस जारी हुई जिसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, ये भी साक्षात्कार का कार्यक्रम है और लिखा है कि एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि उत्तर प्रदेश प्राविधिक शिक्षा अध्यापन सेवा परीक्षा 2021 में औपबंधिक रूप से सफल घोषित अभ्यर्थियों के साक्षात्कार निम्न कार्यक्रम के अनुसार संपन्न होने हैं। और व्याख्याता ऑटो इंजीनियरिंग का इंटरव्यू 6 तारीख को, व्याख्याता डेयरी इंजीनियरिंग का 6 अक्टूबर को, 9 अक्टूबर को, व्याख्याता केमिकल इंजीनियरिंग का ये देख लीजिए नौ, दस, ग्यारह, बारह पुस्तकालय अध्यक्ष का भी इंटरव्यू है नौ, दस और ग्यारह को। तो जिन विद्यार्थियों ने इसके लिए आवेदन किया हो वो सभी विद्यार्थी इसे देख सकते हैं और तैयारी कर सकते हैं। आप लोगों को याद दिला दूं कि अगर आप लोगों ने वीडियो को लाइक ना किया हो तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दें और वीडियो को पूरा देखने की कोशिश करें। पीसीएस 2023 की मुख्य परीक्षा आज से है। सभी छात्र छात्राओं को बहुत बहुत शुभकामनाएं। एक सलाह फिर से दूंगा कि जो लेखनी है वो स्पष्ट रखने की कोशिश करें, थोड़ा सा अगर हो सके तो सुंदर की कोशिश करें, अच्छी लेखनी में लिखें, शुद्धियां ना हो वर्तनी में, और टाइम मैनेजमेंट का ध्यान रखें। पहले प्रश्न से ही, ऐसा नहीं कि पहला प्रश्न, दूसरा प्रश्न, तीसरा प्रश्न अच्छा लिखा और बाद में टाइम कम पड़ गया तो सीधे सीधे उसको भर दिया पेज, तो ये चीज़ नहीं करनी है। शुरू से ही टाइम मैनेजमेंट को क्लियर करना है। बात साधारण लग रही होगी लेकिन बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण ये बात है। आज फर्स्ट मीटिंग हिंदी का पेपर है और सेकेंड मीटिंग विद्यार्थियों की निबंध की परीक्षा है। इसके बाद में आज के जितने भी समाचार पत्र हैं, लगभग सभी समाचार पत्रों में सीएम योगी के निर्देश के बारे में जानकारी दी गई है, जिसमें उन्होंने कहा है कि जल्द भरे जाएंगे विभागों के खाली पद, सीएम ने मांगा ब्यौरा, जिसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। और यही सूचना अन्य समाचार पत्रों में भी दी गई है। और सबसे पहले तो जो ब्यौरा पेश किया गया है, जो सीएम ने समीक्षा की है, वहां पर देख लीजिए कि किस किस विभाग में कितने पद खाली हैं और कितने पदों पर भर्ती के निर्देश दिए हैं। निर्देश देना एक अलग बात होती है, भर्ती होती है या नहीं होती वो अलग बात है। सरकार के पास समय तो बहुत कम बचा हुआ है, मुश्किल ज़्यादा से ज़्यादा दो या तीन महीने का समय है। लोकसभा की आचार संहिता लग जाएगी और फिर देरी हो जाएगी। फिलहाल आप लोग देख लीजिए, और मैं ये भी बताऊंगा कि कौन कौन सी भर्तियों के विज्ञापन जारी हो सकते हैं और कौन सी भर्तियों में तेजी आएगी। तो पहले तो यहाँ पर जो विवरण दिया हुआ है, इन्होंने विवरण को देख लीजिए कि माध्यमिक शिक्षा विभाग के में समूह का के छियानवे, समूह खा के तीन हजार एक सौ बहत्तर और समूह गा के इकतालीस हजार एक सौ छत्तीस और समूह घा के बाईस हजार दो सौ तीस पद खाली हैं। तो लगभग सत्तर हजार तो ये माध्यमिक विभाग में खाली हैं, चालीस बीस साठ और ये बाकी सबको जोड़ करके। बेसिक शिक्षा विभाग में भी हजारों पद खाली हैं। सहायक अध्यापक के इक्यावन हजार समीक्षा जिनकी हुई है, सहायक अध्यापक के इक्यावन हजार एक सौ बारह, खंड शिक्षा अधिकारी के चौंतीस, कनिष्ठ सहायक के जो बाबुओं के जो पद हैं वो आठ सौ पचहत्तर और परिचारक के तीन हजार नौ सौ उन्नीस पद खाली हैं। इस प्रकार से लगभग पचपन हजार पद आपके बेसिक में जो इन्होंने बताया है। हालांकि पद तो बहुत ज्यादा खाली है बेसिक शिक्षा विभाग में। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के बारे में भी जानकारी दी गई है कि अधीनस्थ सेवा चयन आयोग में भी लगभग छह हजार पदों को भरने के लिए नया अधियाचन आया है, जिन्हें भरने की प्रक्रिया चल रही है। तो छह हजार पद ये हो गए, सत्तर, पचपन, छः हज़ार पद ये नए अधियाचन है, जिन पे भर्ती की प्रक्रिया चल रही है वो नहीं है, मैं भी बताऊंगा, क्योंकि आठ हज़ार तो आप लोगों के लेखपाल की भर्ती ही चल रही है, ऐसी तो बहुत सारी भर्तियां चल रही हैं। तो ये जो छः हज़ार है वो नए पद हैं। और जो यूपी ट्रिपल एस सी की भर्ती चल रही है जिसके बारे में दस हज़ार वाली बात है वो मैं आगे दिखाऊंगा, वो दूसरे समाचार पत्र में उसके बारे में जानकारी दी गई है। वन विभाग में कुल चार हज़ार एक सौ तीस पद खाली है, तेरह सौ पदों पर आयोग ने चयन की प्रक्रिया पूरी कर ली है, जबकि सात सौ का विज्ञापन निकाला जा चुका है। विभाग ने सभी पदों का अधियाचन आयोग को भेज भी दिया है। तो वन विभाग में भी ये जो भर्ती है अभी नहीं एक आई है फॉरेस्ट गार्ड की, कुछ और भी भर्तियां देखने को मिल सकती है। समाज कल्याण अधिकारी के बारह, रजिस्ट्री फॉर्म सोसाइटी के डॉक्टरों के लगभग छह हज़ार पद। तो ये जो पद है वो खाली है। ये मोटे मोटे हैं अनुमान है जो इन्होंने लिखा है, जबकि अगर सरकार चाहे तो ये और अधिक पद हैं जो कि छुपाए गए हैं। हम लोग अगर बात करें बेसिक की तो बेसिक में तो लगभग डेढ़ लाख पद खाली हैं। यहाँ पर एलटी के लगभग आठ से दस हज़ार पद और चालीस हज़ार के आसपास आप लोगों के अशासकीय विद्यालयों में पद खाली हैं। इसी तरीके से विभिन्न विभागों में बाबुओं के बहुत सारे पद खाली हैं। और यहाँ पर आगे देखिए क्या निर्देश दिया गया, पहले उसको भी देख लेते हैं। ये यहाँ पर लिखा हुआ है कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सभी विभागों में खाली पदों को शीघ्र भरने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने कहा कि नियुक्तियों में देरी से केवल बैकलॉग बढ़ता है और युवाओं को योग्यता के अनुरूप अवसर नहीं मिलता है, इसलिए यह आवश्यक है कि प्रत्येक विभाग अपने यहाँ नियुक्ति की प्रक्रिया को समय से आगे बढ़ाएं, रिक्तियों के संबंध में जिलों से प्राप्त हो रही जानकारी की समीक्षा भी करें। और सभी विभागों के प्रमुख सचिवों और सचिव, मुख्य सचिव के साथ में समीक्षा कर रहे थे। उन्होंने कहा कि सभी विभागों में ग्राम नगर, तो ये सब बातें लिखी हुई हैं। लेकिन जब मुख्यमंत्री किसी विद्यार्थी को नियुक्ति पत्र जब देते हैं तब कम से कम विद्यार्थी से ये भी पूछ लेना चाहिए था कि आपकी जो भर्ती है ये कितनी पुरानी है। जैसे यूपी ट्रिपल एस सी में देखा होगा आप लोगों ने कि 2019 की, 2018 की, 2016 की बहुत सारी भर्तियां, कंबाइंड टेक्निकल की अगर हम लोग बात करें, एएसओ की बात करें, बहुत सारी भर्तियां पाँच पाँच साल, छः छः साल, सात सात साल पुरानी भर्तियां कंप्लीट नहीं हो पाई। तो एक बार ये जरूर पूछा करें। लेखपालों के लिए बताया गया है, लिखा है कि राजस्व विभाग में समायोजित किए गए चकबंदी लेखपालों को प्रशिक्षण दिया जाए और पुलिस विभाग में विभिन्न पदों पर जारी चयन प्रक्रिया दिसंबर तक पूरी कर ली जाए। पुलिस भर्ती की भी बात की गई है। तो ये जो कल घोषणा हुई है ये केवल चुनाव के लिए है और मैंने कल वीडियो भी बनाया था, जो विद्यार्थी लगातार धरना प्रदर्शन और आंदोलन कर रहे हैं, जो विद्यार्थी कहते हैं कि नहीं धरना प्रदर्शन आंदोलन से कुछ नहीं होता, ऐसा नहीं होता है, बिल्कुल होता है, प्रभाव तो पड़ता ही है। पूरा प्रदेश जान गया, पूरा देश जान गया कि भर्तियों की स्थिति उत्तर प्रदेश में बेहद खराब है और यही कारण है कि सीएम के द्वारा चुनाव के पहले इस तरीके के बयान दिए जाने लगे हैं। तो बयान बयान ना रहे, इसलिए आप लोग इसी तरीके से चढ़े रहिए। एकदम से दो अक्टूबर को जो प्रदर्शन होना, जिसके बारे में बहुत सारे संगठनों ने घोषणा की है, और सभी संगठनों को, मैं एक संगठन का नाम नहीं लूंगा, सभी संगठनों ने घोषणा की है, कोई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के बारे में, कोई टीजीटी पीजीटी के बारे में, कोई एलटी के बारे में, कोई प्रदेश में जो रेलवे की भर्ती है उसके बारे में, तो सभी विद्यार्थी ये दबाव लोकसभा चुनाव तक केवल राज्य सरकार ही नहीं केंद्र सरकार में भी बना करके रखना है, क्योंकि केंद्र सरकार भी बहुत सारी भर्तियां करवाता है, रेलवे की भर्तियां रोक करके रखा है। एक भर्ती निकाल दी दो हज़ार उन्नीस में, उसके बाद से भर्ती नहीं आई है। तो इन बातों में बिल्कुल नहीं आना है। और जो भी चीज़ें हैं, गांधी जी अहिंसक आंदोलन के समर्थक थे और इसीलिए 2 अक्टूबर को ये आंदोलन विद्यार्थियों ने रखा है। तो 2 अक्टूबर को प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए भी धरना है और 2 अक्टूबर को पत्थर गिरजाघर में भी टीजीटी, पीजीटी और एलटी के लिए धरना प्रदर्शन है। शिक्षा एक और सूचना है शिक्षा निदेशालय की है, लिखा शिक्षा निदेशालय में तृतीय और चतुर्थ श्रेणी के रिक्त पदों पर जल्द नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू होगी। यह आश्वासन सोमवार की शाम अचानक शिक्षा निदेशालय पहुंचे महानिदेशक स्कूली शिक्षा विजय किरण आनंद ने अधिकारियों के साथ बैठक में दी है। बैठक में महानिदेशक स्कूली शिक्षा ने मुख्य रूप से राज्य सरकार की महत्वपूर्ण योजना प्रोजेक्ट अलंकार और शिक्षा निदेशालय परिसर की सड़क निर्माण और भी बहुत सारी बातें इन्होंने कही हैं। लेकिन यहाँ पर मुख्य बात तो आप लोगों को भर्तियों को लेकर के है, तो ये भर्तियों को लेकर के इन्होंने कहा है, तो देखते हैं किस तरीके से ये भर्तियाँ होंगी। थोड़ी सी सी बात कर लेते हैं डीएलएड की। डीएलएड की भी काउंसलिंग चल रही है, बीएड की भी चल रही है। डीएलएड में बीएड में अगर एडमिशन नहीं हो रहे हैं तो डीएलएड में भी उतने नहीं हो रहे हैं, क्योंकि प्राथमिक शिक्षक भर्ती जल्दी आनी नहीं है, सरकार कुछ कह नहीं रही है, इसीलिए विद्यार्थियों का मुंह भंग हुआ है। वो तो कहो कि बीएड थोड़ा बाहर हो गया प्राथमिक शिक्षक भर्ती में, इसकी वजह से कुछ विद्यार्थी डीएलएड में बढ़ गए हैं। यहाँ पर लिखा है कि अस्सी एक से अस्सी हज़ार तक के विद्यार्थियों को बुलाया गया था, जिसमें से तेईस हज़ार तीन सौ इक्यानवे विद्यार्थियों ने कॉलेज के लिए विकल्प भरा था और बाईस हज़ार छः सौ पचासी को संस्था आवंटित कर दिया गया है। तो जहां पर डीएलएड में बाईस हज़ार को संस्था आवंटित किया गया है, इसी तरीके से बीएड में लगभग पंद्रह हज़ार विद्यार्थियों को संस्था का आवंटन किया गया है और उसमें लगभग पचहत्तर हज़ार विद्यार्थियों को बुलाया गया था। अगली सूचना उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की है, एक अंक विवाद को लेकर के है। एक हज़ार अभ्यर्थियों का भविष्य अधर में है। प्रदेश में उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में एक अंक विवाद में दाखिल अवमानना याचिका पर हाईकोर्ट ने राज्य सरकार को पहले दिए गए रिट कोर्ट के आदेश का अनुपालन कर इसका ब्यौरा पेश करने को और समय दिया है। चूंकि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में अभी सूची को रिवाइज होना है, जिसकी वजह से ये देरी हो रही है। यूपी में अगले चार माह में दस हज़ार को नौकरी, यूपी ट्रिपल एस सी की बात हो रही है। यूपी ट्रिपल एस सी में लिखा कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के निर्देश पर उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने नियुक्ति देने की प्रक्रिया और तेज कर दी है। आयोग ने चार माह में दस हज़ार तीन सौ पचासी पदों पर अंतिम चयन करते हुए नियुक्ति देने का कार्यक्रम तैयार करते हुए शासन से कार्मिक विभाग को इसे भेज दिया है और इसमें सबसे महत्वपूर्ण राजस्व लेखपाल के आठ हज़ार पचासी पदों पर नियुक्ति दिसंबर में दे दी जाएगी। चूंकि नवंबर तक इनका डीवी हो रहा है और उसके बाद में इनका फाइनल परिणाम जारी करके नियुक्ति प्रदान की जाएगी। यहाँ पर कुछ भर्तियों के बारे में भी यूपी ट्रिपल एस सी ने जानकारी दी है कि किन किन विद्यार्थियों को नियुक्ति पत्र मिलेगा, किन विद्यार्थियों का परिणाम कब जारी होगा, यहाँ पर पूरा विवरण दिया है। तो यहाँ पर लिखा है, आयोग के कार्यक्रम के मुताबिक सितंबर में ही मंडी परिषद रोड रोलर चालक नक्शा नवीस के सोलह पदों पर नियुक्ति दी जाएगी, पुरानी भर्ती है। अक्टूबर में एएसओ के आठ सौ छियानवे पदों पर नियुक्ति दे दी जाएगी। बहुत अच्छी बात है, ये विद्यार्थी बहुत दिन से परेशान थे। नवंबर में सम्मिलित अवर अभियंता जेई संगणक व फोरमैन के तेरह सौ अट्ठासी पदों पर नियुक्ति दी जाएगी। दिसंबर में राज्य राजस्व लेखपाल के आठ हज़ार पचासी पदों पर अंतिम चयन करते हुए नियुक्ति दी जाएगी। तो ये कार्यक्रम है नियुक्ति पत्र का। सारी सारी जो पुरानी भर्तियां हैं, दशमोत्तर छात्रवृत्ति के शुल्क प्रतिपूर्ति के लिए भी आवेदन शुरू हो गए हैं, वो भी विद्यार्थी आवेदन कर सकते हैं। इकतीस दिसंबर इसकी लास्ट डेट रखी गई है। केजीएमयू की जो नर्सिंग भर्ती की परीक्षा हुई थी उसमें में सवाल उठाया गया है और ये मांग की गई है महामंत्री की तरफ से कि जो अशोक कुमार है नर्सिंग के, कि अब ये जो भर्ती है वो यूपी ट्रिपल एस से होनी चाहिए। लिखा, उत्तर प्रदेश राजकीय नर्सेज संघ ने केजीएमयू में प्रस्तावित नर्सिंग भर्ती परीक्षा पर सवाल उठाए हैं। संघ का आरोप है कि गुजरात की एजेंसी को केजीएमयू ने परीक्षा की जिम्मेदारी सौंपी थी। इसी एजेंसी ने लोहिया संस्थान में नर्सिंग व कर्मचारियों की परीक्षा कराई थी, जिसमें ढेरों गड़बड़ियां उजागर हुई थी। संघ ने पहले की तरह नर्सिंग भर्ती परीक्षा लोक सेवा आयोग से कराने की गुजारिश की है। ये बात सही है, जिस ये जितनी भी स्पेशल अपना अपना भर्ती करवाते हैं वो केवल भ्रष्टाचार करवाने के लिए करवाते हैं। जैसे आपकी विधानसभा विधान परिषद की भर्तियां हो गई, ये अलग अलग संस्थान जिस तरीके से केजीएमयू ने कराया, इलाहाबाद इलाहाबाद यूनिवर्सिटी ने करवाया था बाबुओं की भर्ती, उसमें भी बहुत घोटाला हुआ। तो ये सारी सारी जो भर्तियां हैं अलग अलग संस्थानों के द्वारा नहीं होनी चाहिए। जब उत्तर प्रदेश में चयन एजेंसियां बनी हुई हैं, चाहे वो यूपी ट्रिपल एस सी हो, चाहे वो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग हो, चाहे वो पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नत बोर्ड हो, इन बड़े भर्ती बोर्डों और चयन आयोगों से ही भर्तियां होनी चाहिए। ये हो गया आज का वीडियो। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।